आईएमडी ने उत्तर प्रदेश के ज्यादातर इलाकों में बारिश होने की संभावना व्यक्त की है। मौसम विभाग ने भारी बारिश का अलर्ट जारी करते हुए लोगों से सतर्क रहने की अपील की है।
उत्तर प्रदेश के ज्यादातर जिलों में 2 दिन से बारिश जारी है। बारिश के कारण जहां लोगों को भीषण गर्मी और लू से राहत मिली, वहीं आईएमडी ने राज्य के कई जिलों में बारिश होने की संभावना जताई है। इटावा में तेज बारिश के दौरान बिजली के गिरने से एक किसान गंभीर रूप से झुलस गया, जिसे इलाज के लिए जिला अस्पताल ले जाया गया है। डॉक्टरों ने उसे वहां पर मृत घोषित कर दिया। मरने वाले किसान की शिनाख्त राकेश कुमार के रूप में हुई है। मौसम विभाग ने भारी बारिश का अलर्ट जारी करते हुए लोगों से सुरक्षित और सतर्क रहने की अपील की है। आईएमडी ने UP के कई जिलों में अगले कुछ दिनों में भारी बारिश होने की आशंका जताई है। आईएमडी के मुताबिक उत्तर पश्चिमी खाड़ी से बने निम्न दबाव का क्षेत्र अब मध्य भाग की ओर बढ़ रहा है, जिससे अगले 2 दिन में भारी बारिश के आसार है। UP के अलीगढ़, बरेली, मुरादाबाद, गोरखपुर, मथुरा, गौतम बुद्ध नगर और आगरा में बारिश हुई है। वहीं मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि इन इलाकों में अभी और भी बारिश हो सकती है।
तो वहीं बिहार में आज कई जिलों में भारी बारिश की आशंका जताई गई है। साथ ही पटना में बारिश से धंसी हुई सड़क के मरम्मत का काम शुरू कर दिया गया।
बिहार में मानसून की सक्रियता के चलते कई जिलों में हुई भारी बारिश से जनजीवन पर असर पड़ रहा है। मौसम विभाग ने आज के लिए भी 12 जिलों में भारी बारिश और बिजली गिरने का अलर्ट जारी किया है। पटना में हुए जल भराव और सड़क धंसने से लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ा है। पटना प्रशासन ने धंसी हुई सड़क के मरम्मत का काम शुरू कर दिया है। सासाराम के सबसे बड़े सदर अस्पताल में मानसून की पहली बारिश में ही पूरा परिसर पानी पानी नजर आया। परिसर में घुटने भर पानी भर गया, जिसके चलते मरीजों और उनके तीमारदारों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ा। डॉक्टर्स और अस्पताल के स्टाफ को भी एक वार्ड से दूसरी जगह जाने में परेशानी हुई। वहीं नवादा में बारिश ने सदर अस्पताल के कैंपस को झील बना दिया, जिसके चलते परिसर में पानी ही पानी दिख रहा है। अस्पताल में भरा पानी नगर परिषद प्रबंधन की पोल खोल रहा है।